सब्सक्राइब कीजिए Roy Knowledge Channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट लेक्चर को सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का Roy Knowledge Channel पे। आज के इस video lecture में हम लोग सब जानने वाले हैं क्या होता है electrical machine, इसके छोटे-छोटे चीज़ों के बारे में हम शुरू से अंत तक जानने का कोशिश करेंगे और एक ही वीडियो में। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक और जानिए क्या होता है electrical machines. तो चलिए जान लेते हैं सबसे पहले इसकी हिस्ट्री के बारे में। जो हमारा electrical motor है वो सबसे पहले आविष्कार हुआ था 1834 में और इसका आविष्कार करने वाले थे थॉमस डेवनपोर्ट। और ये कहाँ के रहने वाले थे? वर्मोंट के। और ये जो पहला जो मॉडल बना था हमारा वो बैटरी पावर्ड था, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो यूज़ हुआ था वो स्मॉल स्केल प्रिंटिंग प्रेस में यूज़ हुआ था। तो देख सकते हैं आप किस तरह का मॉडल डेवनपोर्ट ने बनाया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानने का कोशिश करते हैं कि electricity को बार-बार प्रोड्यूस करना क्यों ज़रूरी है डिमांड को मीटअप करने के लिए हमेशा। तो इसका कारण है हमारे पास, सबसे पहला कारण इसलिए क्योंकि electricity जो है हमारा वो नेचुरली अकर नहीं करता है, ठीक है। और वो नेचुरली मीन्स यूजेबल फॉर्म में हमारे पास नहीं रहता है। उसको यूज़ के फॉर्म में लाने के लिए हमें बार-बार electricity को प्रोड्यूस करना रहता है, आइदर फ्रॉम हाइडल, थर्मल, या फिर आप सोलर से बना सकते हैं या तो आप विंड से बना सकते हैं, लेकिन आपको बार-बार बनाना होगा। ये नेचुरली हमें electricity नहीं मिलता है। और दूसरा कारण ये है कि हम इसको जमा नहीं कर सकते हैं। जमा इन the sense कि जिस तरह से हम लोग सब इन्वर्टर का यूज़ करके क्या करते हैं, एसी को डीसी में बदल करके फिर उस डीसी को हम लोग सब स्टोर करते हैं, तो ये बार-बार तो हम लोग सब कर नहीं सकते। और उसको बार-बार करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, बैटरी। तो इसमें हमारा क्या एडिशनल कॉस्ट जुड़ेगा, बैटरी का। तो आप समझ सकते हैं कि अगर बहुत सारा बैटरी लगाना होगा हमें बहुत सारा पावर बचाने के लिए, समझ रहे हो, तो इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, स्टोर नहीं कर सकते हैं लार्ज क्वांटिटीज़ में। जो हमारा electrical machine होता है भाई वो दो तरह का होता है। पहला होता है जनरेटर, दूसरा होता है हमारे पास क्या, मोटर। जो जनरेटर होता है वो क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को किस में बदल देता है भाई, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल देता है। और मोटर क्या करता है, मोटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदल देता है। मैकेनिकल एनर्जी यहाँ पे क्या है, रोटेशन, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जानने का कोशिश करते हैं कि क्या होता है भाई हमारा जनरेटर, और उसके बाद फिर हम लोग सब जानेंगे कि क्या होता है मोटर। तो सबसे पहले हम लोग सब जान लेते हैं कि क्या होता है भाई हमारा जनरेटर। तो जनरेटर क्या होता है, जनरेटर का एक ब्लॉक डायग्राम अगर मैं दिखाऊं तो कुछ इस तरह से है। ब्लॉक डायग्राम में आप अगर एज्यूम कीजिए कि ये एक थर्मल पावर प्लांट का एक ब्लॉक डायग्राम है। उसमें क्या करते हैं हम लोग सब पहले हीट पावर डालते हैं। हीट पावर से हमारा क्या बन जाता है भाई, स्टीम बन जाता है। और वो स्टीम हम लोग सब प्राइम मूवर में डालते हैं, तो प्राइम मूवर क्या करता है, घूमना शुरू करता है। ये क्या है, मैकेनिकल पावर। तो ये घूमना शुरू करता है तो वो टॉर्क को प्रोड्यूस करता है। वो टॉर्क क्या होता है भाई, वो होता है हमारा टॉर्क ऑफ प्राइम मूवर। अब ये क्या करता है, वो एक एंगुलर वेलोसिटी जो क्या है ओमेगा, वो उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में हमारा टॉर्क ऑफ प्राइम मूवर घूम रहा है उसी डायरेक्शन में हमारा क्या होगा, एंगुलर वेलोसिटी। और जो फाइनली जो Electric Generator के साथ जो लगा हुआ है वो शाफ्ट के साथ कनेक्टेड है, प्राइम मूवर और जनरेटर दोनों शाफ्ट के थ्रू कनेक्टेड है। और ये हमारा क्या बनाएगा भाई, ये टॉर्क बनाएगा। वो किसका बनाएगा भाई, जनरेटर का बनाएगा। और जनरेटर में क्या ऑब्वियसली कुछ लॉसेस होंगे और कुछ ये जब इलेक्ट्रिक एनर्जी हमारे पास मिल जाएगा तो उसको हम लोग सब बोल लेंगे क्या, पी इलेक्ट्रिकल। तो ये हमारा सिंपल सा Electric Generator हुआ। चलिए अब जान लेते हैं कि क्या होता है मोटरिंग मोड में। मोटरिंग मोड में अगर ब्लॉक डायग्राम अगर हम लोग सब देखें तो कुछ इस तरह से ब्लॉक डायग्राम बनेगा। सेम हमारे पास Electric Motor लगा हुआ है। अब इसमें क्या कर रहे हैं हम लोग सब, इलेक्ट्रिकल पावर इनपुट में दे रहे हैं, ठीक है। पिछले बार हमारे पास क्या हो रहा था, पिछले बार हमारे पास आउटपुट में हमको मिल रहा था क्या, इलेक्ट्रिकल पावर। अब यहाँ पर क्या हो रहा है मोटर के केस में, मोटर के केस में हमको क्या करना पड़ रहा है, पावर को इनपुट में डालना पड़ रहा है, किसके, Electric Motor में। अब ये क्या कर रहा है कि ये हमारा शाफ्ट से कनेक्टेड है और ये हमको क्या बना करके दे रहा है भाई, मैकेनिकल पावर। मैकेनिकल क्या Electric Motor का क्या काम होता है, वो का कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें भाई, मैकेनिकल एनर्जी में। तो अब यहाँ पर शाफ्ट लगा हुआ है, ठीक है। अब ये शाफ्ट क्या करेगा भाई, घूमेगा, और ये इसके घूमने से क्या होगा कि हमारा जो लोड लगा हुआ है, मैकेनिकल जो लोड लगा हुआ है वो भी साथ में घूमेगा। अब ये यहाँ पर देखिए मोटर के मोड में क्या हो रहा है कि हमारा टी एम, ठीक है, कुछ इस तरह से डायरेक्शन में घूम रहा है, उसी डायरेक्शन में हमारा क्या एंगुलर वेलोसिटी है, और फिर हमारा जो लोड का जो टॉर्क है वो अपोजिट डायरेक्शन में है। समझे बात को? तो जो मेन चीज़ है वो मेन चीज़ आप इस दोनों ब्लॉक डायग्राम देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि जो यहाँ पर टी एम का जो डायरेक्शन है वो सेम है किसके, ओमेगा के साथ। किस केस में भाई, Electric Motor में, क्योंकि शाफ्ट किधर से लगा हुआ है, Electric Motor के साइड लगा हुआ है। क्यों? क्योंकि इधर से इधर से ये कर रहा है फ्लो, इनपुट से आउटपुट का डायरेक्शन कुछ इस तरह है, इसलिए यहाँ पर सेम है। अब पिछले केस में क्या था कि हमारा जो Electric Generator है ये, ये हमारा इनपुट साइड हो गया और ये हमारा आउटपुट का साइड हो गया। तो यहाँ पर हमारा जो टॉर्क जो प्राइम मूवर का था उसका डायरेक्शन, ओमेगा का डायरेक्शन दोनों का सेम है और अपोजिट किसका है, टी जी का। समझे बात को? तो ये था क्या होता है एक बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक आइडिया, क्या होता है Electric Generator और क्या होता है एक Electric Motor. बेसिकली हमारे पास तीन तरह के क्या होते हैं रोटेटिंग Electric Machine. इसमें सबसे पहला हमारा क्या हो गया भाई, वो हो गया DC Machines. दूसरा हमारे पास क्या हो गया, Synchronous machine, जिसको हम लोग सब ये ज़्यादातर एसी में यूज़ होता है और पोलीफेज में यूज़ होता है, ठीक है। और एक हो गया हमारे पास पॉलीफेज Induction machine. हमारे पास सिंगल फेज Induction machine भी होता है, थ्री फेज Induction machine भी होता है, समझे बात को। तो चलिए एक एक करके हम लोग सब जानने का कोशिश करते हैं कि क्या होता है एक DC Machines, फिर हम लोग सब जानेंगे क्या होता है Synchronous machine और फिर क्या होता है Induction machine. लेकिन उससे जानने से पहले हम लोग सब जान लेते हैं कि एक electrical machine बेसिकली किन पार्ट्स के थ्रू बनता है और उसमें क्या-क्या चीज़ें होती है। तो सबसे पहले हमारा एक मशीन को मैन्युफैक्चर करने के लिए मेन मटेरियल में हमारा तीन चीज़ आ जाता है। सबसे पहला जो स्टील होता है वो क्या होता है, उस, उसके कारण हमारा क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स को कंडक्ट कराने में आसानी होता है। दूसरा हमारा होता है कॉपर। कॉपर का काम क्या होता है, वो कंडक्ट कराता है इलेक्ट्रिसिटी। और तीसरा क्या होता है, इंसुलेशन, जो क्या करता है, इंसुलेट करता है voltage induced in the conductor. अब अगर हमारा इंसुलेशन नहीं होगा तो हमारे मशीन में जो लॉसेस होते हैं वो बढ़ जाएंगे और शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, समझे बात को। और हमारे पास क्या होता है, कुछ इस तरह से electrical machine का व्यू होता है। इसमें हमारा दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो क्या होता है, जो मेन पार्ट होता है वो होता है रोटर और एक होता है स्टेटर। रोटर क्या होता है भाई, रोटर जो होता है वो घूमता है और स्टेटर क्या होता है वो स्टेशनरी एक अपने पोजीशन पे रहता है, समझे बात को। चलिए तो DC Machines के बारे में जान लेते हैं। DC Machines होता क्या है। डीसी मोटर में क्या होता है कि हमको डीसी इनपुट देना पड़ता है और DC Generator से हमें क्या मिलता है, डीसी आउटपुट मिलता है। That, that means DC machine का जो नाम के आगे जो लगा हुआ है वो डीसी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहला चीज़ जान लेते हैं कि हमारे पास जो DC Machines होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक सेल्फ एक्साइटेड और एक होते हैं सेपरेटली एक्साइटेड। आपको इनके बारे में पूरे डिटेल में जानने हैं तो आई बटन पे क्लिक कीजिए, आपको वीडियो मिल जाएंगे सेल्फ एक्साइटेड और सेपरेटली एक्साइटेड DC machines के बारे में। तो हमारा जो DC Machines होता है, अगर उसका व्यू देखें, एक क्रॉस सेक्शनल का व्यू देखें तो हमको कुछ इस तरह से दिखेगा। इसमें हमारा क्या होता है कि एक स्टेटर और रोटर तो आपने देख लिया। तो जो हमारा जो स्टेटर होता है, स्टेटर में हमारा जो होता है वो क्या होता है भाई, यहाँ पे पोल्स लगे हुए हैं, ठीक है। नॉर्थ देख लीजिए, नॉर्थ यहाँ पे देख लीजिए, साउथ देख लीजिए, यहाँ पे साउथ देख लीजिए, समझे बात को। और इसको क्या किया जाता है, डीसी से हम लोग सब क्या करेंगे भाई, फील्ड बना करके दे सकते हैं, या अगर हम लोग का इच्छा करे तो हम लोग सब क्या कर सकते हैं भाई, परमानेंट मैग्नेट का यूज़ कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर जो आर्मेचर होता है वो हमारा क्या होता है, यहाँ पर रोटेटिंग होता है, समझे। तो ये तो हमारा DC Machines है। DC Machines के बारे में हम लोग सब जान लेते हैं कि क्या होता है। इसका जो फील्ड जो होता है, फील्ड पोल्स जो होता है वो सिमेट्रिकल होता है और इवन नंबर में होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए एक नॉर्थ है तो यहाँ पे भी एक नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है तो यहाँ पे भी एक साउथ है, तो ये क्या है एक जोड़े में है और एक इवन नंबर में है, समझे बात को, ठीक है। और यहाँ पर जो अल्टरनेटिंग जो ईएमएफ जो बनता है उसको हम लोग सब कम्यूटेटर के थ्रू, जो एक तरह का मैग्निकल मैकेनिकल स्विच होता है, उससे हम लोग सब क्या करते हैं भाई, एसी को डीसी में बदल लेते हैं, ठीक है। और जान लीजिए dc machines को स्टार्ट करने के लिए हमें एक स्टार्टर का ज़रूरत पड़ता है, और यहाँ पर जो टॉर्क जो प्रोड्यूस होता है, टॉर्क जो प्रोड्यूस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, फ्लक्स के और करंट के, समझे। और यहाँ पर जो ईएमएफ जो प्रोड्यूस होता है वो E is equals to होता है N P phi Z divided by A, ठीक है। आपको ये देखिए ये रोटेशन पर सेकेंड है, आप ये जो स्मॉल एन है आप इसको बदल सकते हो किसमें, किस किसमें, रोटेशन पर मिनट में N P phi Z divided by A, और ये हो गया आपका क्या, एक ईएमएफ इक्वेशन। आप मैंने इसके ईएमएफ इक्वेशन पे और साथ ही साथ टॉर्क इक्वेशन पे एक कंप्लीट वीडियो बना के रखा है dc machines पे, बस आपको आई बटन पे क्लिक करना है, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग सब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है हमारा क्या, Synchronous machine. Synchronous machine क्या होता है भाई? Synchronous machine का कुछ व्यू इस तरह से होता है। इसमें क्या होता है भाई कि जो हमारा जो स्टेटर और रोटर होता है, ठीक है, इसमें जो स्टेटर होता है इसमें हम लोग सब वाइंडिंग किए हुए रहते हैं, थ्री फेज वाइंडिंग किए हुए रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो क्या रहता है, यहाँ पर जो रोटेटिंग होता है वो क्या होता है भाई, वो होता है हमारा फील्ड, ठीक है। अब ये फील्ड क्या होता है, ये फील्ड हम लोग को एक्टिवेट करना रहता है डीसी सप्लाई दे करके, समझे बात को। और ये रोटेट जो करता है, ये जो रोटेट करता है वो सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट करता है। That means आपका क्या हो जाता है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी इक्वल्स टू हमारा क्या हो जाता है, F equals to N P divided by one twenty. और आप अगर इसको तोड़ना चाहोगे तो इसको तोड़ सकते हो, ये एन क्या हो जाएगा आपका सिंक्रोनस स्पीड, आप इधर 120 से मल्टीप्लाई कर दो और नीचे क्या पी ले आओ तो आपको सिंक्रोनस स्पीड मिल जाएगा, समझो बात को। तो ये है बेसिकली ऑपरेट करने का तरीका। एक बात और जान लीजिए, यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि हम लोग सब क्या भाई रोटर को दे या स्टेटर को दे फील्ड, आप लोग सब इंटरचेंज कर सकते हो, लेकिन in most of the cases हमारा जो क्या होगा, फील्ड जो होगा वो क्या होगा, रोटेटिंग होगा, ठीक है, समझे। तो यहाँ पर आप लोग सब देख सकते हो कि यहाँ पे field poles could be either on the stator और रोटर में हो सकता है। दूसरा हमारा क्या है, field poles are excited by the DC current, ये मैंने आपको बता दिया। F equals to N P divided by one twenty, ये भी बता दिया। ये नॉन स्टार्टिंग होता है, ठीक है। और DC and synchronous machines are doubly excited, इसका मतलब क्या होता है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं डबली एक्साइटेड का मतलब। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट Induction machine के बारे में। तो Induction machine का कुछ हमारे पास ये होता है, ये हमारा क्या है भाई, रोटर। दो तरह का हमारे पास रोटर होता है, एक होता है हमारे पास स्क्वायरल केज रोटर, एक हमारे पास होता है ए वुंड रोटर, ठीक है, जिसको हम लोग सब स्लिप रिंग रोटर भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये दोनों का बेसिकली क्या है यूज़ है, ये हम लोग सब अब जान लेते हैं, ठीक है। पांच तरह का चीज़ हमारे पास Induction machine में क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये Induction machine क्या है कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला क्या है भाई, electrical machine है। और इसको हम लोग सब साथ ही साथ क्या बोलते हैं, ए Synchronous machine. ये ज़्यादातर हम लोग सब यूज़ करते हैं लो वोल्टेज में, low voltage in the sense हम लोग सब इसको यूज़ करते हैं क्या, फ्रैक्शनल, फ्रैक्शनल किलोवाट, ठीक है, machines में, फ्रैक्शनल किलोवाट machines में, जिसमें हमारा आ गया फ़ैन, ठीक है, जो हमारा वन किलोवाट से कम हुआ, ठीक है, लेस देन वन किलोवाट को हम लोग सब फ्रैक्शनल टाइप मशीन बोलते हैं, फ्रैक्शनल लो पावर machines. और ये बना होता है किस, किससे भाई, squirrel cage rotor. Squirrel cage rotor में हमको क्या बेनिफिट मिल जाता है कि उसका जो हम लोग सब जो सिलिंड्रिकल टाइप का जो शेप है उसको अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है। जो हमारा स्क्वायरल केज रोटर होता है वो रग्ड होता है और क्या होता है, इकोनॉमिकल होता है, और वो क्या develop a low starting torque. Low starting torque से हमारा क्या होगा फ़ायदा कि इससे हम लोग सब जो लो वोल्टेज का जो डिवाइसेस है उसमें हम लोग सब यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं स्लिप रिंग रोटर्स में। इसमें क्या होता है, इम्प्रूव्ड स्टार्टिंग टॉर्क होता है, speed closer to synchronous machine होता है, और ये ज़्यादातर हेवी ड्यूटी में यूज़ होता है। समझे बात को। तो अब हम लोग सब जान लेते हैं कि recent R and D क्या है, रिसेंट ट्रेंड क्या है आर एन डी का, किसके पे, किस पे भाई, electrical machine पे। तो हमारे पास जनरली कहाँ पे इलेक्ट्रिक ड्राइव्स बहुत आजकल हमारे पास क्या हो गया भाई, हमें चाहिए क्या, ई व्हीकल्स। ई व्हीकल्स में जो इलेक्ट्रिक ड्राइव्स लगते हैं, अब ये यहाँ पर हमारा पावर लूम में भी यूज़ होता है, जैसे कि हमारा linear switch reluctance for power loom, wind energy conversion, बहुत तरह के हमारे पास मोटर सॉरी जनरेटर लगेंगे। क्यों? क्योंकि हमको मैकेनिकल पावर को किसमें, इलेक्ट्रिकल पावर में बदलना होगा। Marine traction and offshore machines में भी हम लोग सब क्या अभी रिसेंट ट्रेंड देख रहे हैं आर एन डी का। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? आपको मेरे ख्याल से एक आइडिया लग चुका होगा कि क्या होता है मोटर, क्या होता है जनरेटर। उसके बाद फिर आप लोगों ने तीन तरह के machines के बारे में जान लिया, क्या होता है भाई DC machine, क्या होता है हमारा synchronous machine और क्या होता है हमारा Induction machine.
अब बस आपको ये याद रखना है कि जो Synchronous machine होता है वो होता है, वो घूमता है किसमें, सिंक्रोनस स्पीड में। बट जो हमारा Induction machine है वो घूमता है भाई, वो सिंक्रोनस स्पीड से थोड़ा सा कम में घूमता है। अगर Induction machine सिंक्रोनस स्पीड पे घूमेगा तो Induction machine हॉल्ट पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे बात याद रखना है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है Induction machine का वो घूमता है क्या, सिंक्रोनस स्पीड में। बट जो हमारा जो एक्चुअल जो रोटर घूमता है वो सिंक्रोनस स्पीड से थोड़ा सा कम में घूमता है, और जब लोड लग जाता है तो और भी कम में घूमता है। बट जो हमारा जो Induction machine का जो क्या मैग्नेटिक फील्ड जो रोटेट करता है वो किस में करता है भाई, वो करता है सिंक्रोनस स्पीड में। और वो सिंक्रोनस स्पीड कहाँ पे हमको अचीव होता है, वो अचीव होता है हमारा Synchronous machine में, समझे बात को। और जो डीसी मशीन है, DC machines का यूज़ बहुत पहले बहुत ज़्यादा होता था। जो सबसे पहला आविष्कार हुआ था वो हमारा हुआ था किसका, वो हुआ था DC machines का। फिर टेस्ला भाई साहब आए थे और टेस्ला भाई साहब ने फिर एसी मशीन का आविष्कार किया और फिर बाद में सारी दुनिया एसी में हो गई। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।